हेलो एवरीवन तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ ये बहुत ही सुंदर और प्रिटी fabricpainting का डिज़ाइन। मटेरियल रिक्वायर्ड अब आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा होगा। तो चलिए अब हम करते हैं इस डिज़ाइन की ड्राइंग स्टार्ट। बहुत ही इजी और बहुत ही सिंपल ड्राइंग है, आप देख सकते हैं मैंने जैसे स्क्रीन पे बनाई है, आप एग्जैक्टली सेम तरीके से वैसे अपने कपड़े पे बना सकते हैं। आप कपड़े के ऊपर इसको लाइट ड्रॉ करिएगा, अदरवाइज़ ये आपके कपड़े में पेंटिंग के अंदर से रिफ्लेक्ट होगा। ये जो बीच के दो लीव्स हैं इनका साइज़ हम थोड़ा बड़ा रखेंगे, उससे लुक ज़्यादा अच्छी आती है। तो ये मैंने अब अपने कपड़े पे ड्रॉ कर लिया है और अब हम करते हैं कलरिंग स्टार्ट। मैंने लिया है फाइव नंबर का फ्लैट ब्रश और pink colour by fevicryl brand. अब मैं सिंपल जो मैंने बीच में छोटे छोटे दो लीव्स बनाए थे उसके ऊपर मैं अपने पिंक कलर से बॉर्डर दे रही हूँ। आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर कैसे ये बॉर्डर बनाते हुए आप अपने कलर की क्वांटिटी को थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे ताकि आपको ब्लश करते हुए और उसको मिक्स करते हुए कलर आराम से मिल जाए। देखिए अब जो मैंने लाइन बनाई थी उससे मैंने अपने जो लीव्स हैं उसके अंदर कैसे हमारे कलर को मूव कर रही हूँ अपने ब्रश की हेल्प से। एग्जैक्टली सेम तरीके से हमने हमारे सारे लीव्स के अंदर ये जो बॉर्डर बनाया है उससे हमारे कलर को ब्लश करना है। अब हम लेंगे वाइट कलर और फाइव नंबर का फ्लैट ब्रश और एग्जैक्टली सेम तरीके से जैसे हमने पिंक से शेडिंग की है वैसे ही हम अपने वाइट कलर से भी एग्जैक्ट सेम तरीके से शेडिंग दे देंगे। हमने ये बाहर से अंदर की साइड पे शेडिंग देनी है। वाइट कलर लगाते हुए आप ध्यान रखेंगे कि जो आपका ब्रश है वो एकदम क्लीन हो, इसमें कोई और शेड या पिंक शेड जो आपने यूज़ किया था वो ना हो, नहीं तो वाइट में पिंक मिक्स हो जाएगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। अब ये जो हमारा देखिए बीच में थोड़ा सा गैप रह गया है जहाँ शेडिंग नहीं आई है, उसके लिए हम क्या करेंगे, हम लेंगे पिंक कलर और हमारा वही फाइव नंबर का फ्लैट ब्रश और देखिए उससे हम जो हमारा अंदर पिंक साइड का कलर है उसको हम धीरे धीरे करके हमारे वाइट में हल्का हल्का सा मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने अपने ब्रश से कैसे किया है। आप एकदम बॉर्डर के ऊपर मत लेकर आइएगा पिंक कलर को, नहीं तो वो वाइट बॉर्डर पिंक हो जाएगा, लाइट पिंक हो जाएगा। आप लोग चाहें तो ये जो स्टेप मैं कर रही हूँ ये करते वक्त आप एक क्लीन ब्रश ले लें ताकि जो आपके दोनों कलर्स हैं वो आराम से मिक्स भी हो जाएं और एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप भी ना करें। अब ये जो बीच के दो लीव्स हैं ये कैसे करने हैं हम ये स्टार्ट करते हैं। इसके लिए भी हम एग्जैक्टली सेम तरीके से ही करेंगे। मैंने लिया है पिंक कलर और जैसे मैंने लीव्स में शेडिंग दी थी वैसे ही एग्जैक्टली सेम तरीके से मैं इन दो लीव्स के अंदर अंदर वाले लीव्स में भी शेडिंग दे दूंगी। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने कैसे किया है। अभी आपको लगेगा कि ये तो दोनों कलर मिक्स हो गए हैं, बट बाद में जब हम इसमें और शेडिंग डालेंगे तो हमारे लीव्स अलग-अलग दिखाई देने लगेंगे। इन लीव्स को भी हमने एग्जैक्टली जैसे हमने नीचे वाले लीव्स किए हैं एग्जैक्टली उसी तरीके से हमने शेडिंग दे देनी है और हमारे सारे लीव्स हम इसी एग्जैक्टली सेम तरीके से शेडिंग देने के बाद कुछ ऐसे दिखाई देंगे।
अब हम लेंगे क्रिम्जन रेड कलर और हमारा फाइव नंबर का फ्लैट ब्रश और देखिए उससे मैं हमारे फिर से एक पतला सा बॉर्डर बना के हमारे पिंक में शेडिंग दे देंगे। बहुत ज़्यादा रेड कलर नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालेंगे। अब हम लेंगे मरून शेड। अब जो हम मरून शेड लेंगे वो हमने बिल्कुल अपने जैसे ढक्कन में टिप को टच किया, बस इतना ही लेना है। अगर कम हो गया तो आप दोबारा ले सकते हो, क्योंकि ये कलर बहुत डार्क है और अगर ज़्यादा लग गया तो हमारे पूरे फ्लावर की ग्रेस ख़राब हो जाएगी, इसलिए आप इसको बहुत ध्यान से लेंगे। और जैसे रेड से शेडिंग दी है, एग्जैक्टली सेम तरीके से आप अपने मरून कलर से भी शेडिंग दे देंगे। क्रिम्जन रेड और मरून दोनों कलर्स से हमने हमारे सारे लीव्स में शेडिंग देनी है, सिवाय जो अंदर के दो लीव्स हमारे ये उसमें नहीं देनी है, बाकी सारे के सारे लीव्स में हमने इन दोनों कलर से शेडिंग देनी है। और इस स्टेप के बाद हमारा डिज़ाइन कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब आप इसको बिल्कुल अच्छे से सूखने देंगे। उसके बाद मैंने एट नंबर का फ्लैट ब्रश लिया है और उस और सिंपल प्लेन वाटर में अपने इस फ्लावर के साइड में लगा रही हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने थोड़ा सा गैप छोड़ के पानी को लगाया है, क्योंकि पानी फैलता है, वो रिमेनिंग गैप को अपने आप फिल कर लेगा। अच्छे से आप पानी लगा लेंगे और उसके बाद मैंने लिया है लीफ ग्रीन कलर और आप देख सकते हैं कैसे मैंने अपने फ्लैट ब्रश की हेल्प से, एट नंबर ब्रश की हेल्प से बॉर्डर पे आप कलर को टच करेंगे और उसके बाद आप सिंपल प्लेन पानी से अपने इस कलर को सारी जगह पर थोड़ा-थोड़ा फैला देंगे। पानी की हेल्प से फैलाएंगे और एक्स्ट्रा कलर नहीं लगाएंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा कलर हो जाएगा। ये स्टेप करते वक्त आप ध्यान देंगे कि ऐसा ना हो कि सारा पानी आपके फ्लावर के बीच में चला जाए, तो बहुत ध्यान से और केयरफुली आप इस स्टेप को करेंगे। अब हमारा फ्लावर कुछ ऐसा दिख रहा है। जब पानी एकदम अच्छे से सूख जाएगा तो मैंने लिया है डार्क ग्रीन कलर और फाइव नंबर का फ्लैट ब्रश और अब उसकी हेल्प से मैं बना रही हूँ लीव्स। आप चाहें तो लीव्स ड्रॉ कर लें, मैंने लीव फ्री हैंड ही बनाए थे। मैं हमेशा लीव्स फ्री हैंड ही बनाना पसंद करती हूँ। आप देख सकते हैं कैसे एक साइड पे मैंने डार्क ग्रीन शेड लिया है और अपने फ्लैट ब्रश की हेल्प से मैंने उसको अंदर की साइड पे कलर को मूव कर लिया। एग्जैक्टली सेम तरीके से मैंने एक साइड पे लेमन येलो शेड लिया है। जो आपको ये लाइट ग्रीन का कलर का शेड दिखाई दे रहा है, ये कलर नहीं लिया है कि डार्क ग्रीन और येलो थोड़ा सा मिक्स हुआ है, तो उसकी वजह से ये ग्रीन का शेड ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो रहा है। लीव्स को शेडिंग देते वक्त आप ध्यान रखें कि आपका सारा लीफ का कलर मिक्स नहीं होना चाहिए। येलो की डार्क ग्रीन में शेडिंग आनी चाहिए और डार्क ग्रीन की येलो में थोड़ी थोड़ी शेडिंग आनी चाहिए। एकदम से ऐसा ना हो कि आप पूरा का पूरा कलर मिक्स कर दें और आपका पूरा का लीफ एक ही कलर का हो जाए। इस बात को आपने थोड़ा ध्यान से करना है। मैंने इस लीफ को थोड़ा सा डार्क और किया है, थोड़ा सा डार्क ग्रीन कलर डाल के।
और अब हम हमारे सारे लीव्स एग्जैक्टली इसी सेम तरीके से बना लेंगे। लीव्स की प्लेसमेंट आप मेरी ड्राइंग से देख सकते हैं। अब मैंने लिया है ट्रिपल ज़ीरो ब्रश और ब्लैक कलर और आप देखिए मैंने कैसे इसके बीच में पतली पतली सी स्टेम्स बना दी हैं। अब यहाँ पर भी हम बिल्कुल पतली पतली सी स्टेम्स बनाएँगे। ज़ीरो या ट्रिपल ज़ीरो ब्रश आप जो मर्ज़ी ले सकते हैं। और ये स्टेप करते हुए भी आपने बहुत ध्यान रखना है कि जो आपके अंदर वाले लीव्स हैं, उनकी पोजीशन में ब्लैक कलर नहीं जाए, नहीं तो कलर्स पेंटिंग स्पॉइल हो जाएगी। अब हम लेंगे ट्रिपल ज़ीरो ब्रश और लेमन येलो शेड और उसकी हेल्प से हम हमारे इसमें छोटी छोटी सी डॉट्स लगा देंगे। ये डिज़ाइन पूरा होने के बाद इसको 24 फोर आवर्स आप सूखने देंगे और उसके बाद उसकी बैक साइड पे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और ये देखिए मेरे फ्लावर्स और लीव्स बनने के बाद कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं। ये मेरा रेडी pillow cover है। अगर आपको मेरा ये आइडिया और सिखाने का तरीका अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, उसके लिए आप मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे मैसेज लिख सकते हैं। दोनों के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। Thank you so much.